स्वागत करता हूं अपने सभी दोस्तों का हमारी आज की इस वीडियो में दोस्तों मेरा नाम है सौरव सिंग और आप देख रहे हैं चैनल स्टडी फॉर नॉलेज़ दोस्तों आज की वीडियो में हम क्या डिस्कुस करने वाले हैं पहले मैं इसको सेलेक लेता हूं है स्लेबस फॉर बीस सी आउनर्स जी ठीक हैं भी सी आउनर्स अभी हमने इस से पहले जो वीडियो आई थी उसमें स्लेबस फॉर भी सी जी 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 एलागणी बट यह जो है यह honors course है यह especially geology में मतलब उन बच्चों के लिए हैं जिने clear हो चुका है कि उन्हें अपना career geology में ही देखना है in future ठीक है उन्हें geology में ही अपना career बनाना है क्योंकि यह course हम 12 के बात करते हैं तो इसका मतलब यह है कि बच्चों को clear है यह experience को clear है कि हमें course career geology में ही देखना है तो मैं आपको यह suggest करना चाहूंगा आप यह course तभी करें अगर आपको clear है कि आप geology से अपना career बनाना चाह रहे हैं ठीक है geology subject में क्योंकि एक specialized type का course है ठीक है यह आपको geology के career के साब से जो जो skill set चाहिए होती है वो चीज़ें भी आपको इसमें सीखने को मिलती है और अगर मैं general BSc geology course की बात करों तो वहां पर ऐसा कुछ नहीं है वहां पर बस आपको geology पढ़नी है normally ठीक है मतलब practical वहां पर भी करने होते हैं बट यहां पर कुछ इस course में कुछ additions ऐसे हैं मतलब इसमें जो आपको skills भी तैयार कर देती हैं आपको geology की job के लिए ठीक है तो उसको उसके हिसाप से कर देखा जाये तो preference BSc honors geology course की ही करनी चाहिए ठीक है इसमें एक चीज यह जादा है कि इसमें course थोड़ा detailed form में है general geology की मुकाबले course detailed form में है दूसरा इसमें आपको उन skills आपको दी जाएंगी जो geology related jobs में चाहिए होती है जिसे field work में ज्यादा है ठीक है communication skills उसका भी इसमें एक subject आपको एक semester में पढ़ना पड़ता है तो ऐसी काफी सारी चीजें इस course में general BSc geology जो आम BSc geology होती है उससे जादा है मतलब इस course में तो एक बार मैं दुबारा कहना चाहूंगा कि अगर आप को यह clear है या आपको geology से प्यार है आप geology में करियर अ बनाना चाहते हैं तो आप इस course की तरफ जाएं ठीक है यह पहली information बढ़ते हैं आगे अब देखो इस लेबस है ना यह six semester course का है under choice based credit system cbcs system तो हमारे college में यही system था लेकिन हमारे college में BSc honors नहीं था ठीक है बट जैसे यही system choice based credit system काफी colleges में है और यह एक तरीके का standard syllabus है ठीक है यह तरीके का standard syllabus है जो आपको across the Indian universities and PG colleges देखने को मिलेगा ठीक है यह फिर private colleges में भी देखने को मिलेगा ठीक है तो यह हम syllabus discuss करेंगे इसमें अब बढ़ते हैं आगे अब पहले आपको समझनी होगी यह चीज़ें ठीक है कोर्स की अगर मैं बात करूं तो इसमें भी semester 6 है यह कितने होंगे में यह तीन है semester 6 है अब देखो इसमें कितनी सारी चीज़ें देखो एक तो है core course जिसमें आपको theory subject पढ़ना पड़ेगा दूसरा है आपका ability enhancement course ठीक है अब अब BSE geology में ability enhancement course नहीं होता है ठीक है मतलब geology का तो नहीं ही होता है अगला है skill enhancement course चौता है discipline चौता है discipline specific elective ठीक है इसको हम DSE कहेंगे और अगला है जैनरिक elective course यूपर से आ आ के ना बार बार पर परिशान कर रहे हैं मिरको जैनरिक elective course अच्छा इनके साथ है कुछ नंबर दिख रहे हैं क्या मतलब है इनका यह क्रेडिट्स कि हर एक subject को आपको कितने क्रेडिट्स मिलेंगे मुलाब credit points होते ना तो रिजल्ट credit points के आधार बनता है तो कोर कोर कोर्स के मिलेंगे 14 credit point ability enhancement course के 2 points और skill enhance score के course के 3 discipline specific elective DSE के चार और generic elective GE के चार ठीक है तो आई होप यह चीज़ है क्लियर होगँ की अब दिखो फिर्स्ट एैर का कोर्ट्स देखो यहाँ से लेकर यहां तों यह जो स्लिवर मार करा रहा हुँ यह फिर्स्ट टीर, क्यों सिलिवर कोर्फो कर पिसक्त, 1. सैमिस्ट्र का है अर्थ साइर्थ सिस्टम साइन्स और दूसरा है मिनरल साइन्स यहां पर एक कोर्स तो आपका यह है दूसरा आपको इसमें एबिलिटी एन्हांस्मेंट कोर्स पढ़ना वड़ेगा जिसके दो क्रेडिट पॉइंट है कम्यूनिकेटिव इंग्लिश और इसके लिए नहांस्मेंट कोर्स पहले सेमिस्टर में नहीं है और बी एसी भी नहीं है बट जैनरिक इलेक्टिव है जी इवन ठीक है अब यहां पर आप कुछ भी लेक्ट कर सकते हैं या फिर कॉलेज दित देता है तो इस तरीके से रहने व दूसरा आपको पढ़ना पढ़ेगा स्ट्रक्चरल जी लॉजी एविलिटी एन्हांस्मेंट कोर्स की बात करूं जिसके दो क्रेडिट पॉइंट है तो आपको इन्वार्मेंटल साइंस परनी पढ़ेगी और यहां पर इसका कोई कुछ नहीं है इसका कुछ नहीं है और य पर से से लेकर सिक्थ स्यम्स्टर तक फिर हम अब्लश्ण कोर्स को करेंगे पर या अजया अब्लब फिर खिूस नहीं हो यहीं करेंगें कुरेंगे उसके बाद हम बाकी चीज़ें करेंगे ठीक है आई समझ में पहले कौर कोर्स और ये फिर ये फिर ये इस तरीके से रहने वाला है अच्छा अब देखो ये वीडियो बड़ा जायएगा क्योंगि हमें इतने सारे स्लेबर डिसक्स करने हैं तो उसके लिए तुम र तो तकरीबन साठे साथ मिनट में तुम्हारा फर्स्ट एर पूरा हो गया अरे सर मौज गर्दी है ठीक है तो देखो अब सेकेंड येर पर आप पहुंच चुके हो सेकेंड येर में थर्ड सेमेस्टर की ब्यात करें पहला है इगनियस पेटरोलॉजी फिर ये है इसमें सेडिमेंटरी पेटरोलॉजी ठीक है फिर S.E.C. में यानि की अब देखो इसमें ये वाला कोर्स नहीं है ठीक है S.E.C. मतलब Skill Enhancement कोर्स है आपका ये पहली बार आपको आएगा थर्ड सेमेस्टर में यानि सेकेंड येर की बिगिनिंग में और जेनरल और जेनरिक इलेक्टिव रहेगा आपके पास थ्री ठीक है तो जेनरिक इलेक्टिव तो मुरे को लग रहा है शायद 6-6 सेमेस्टर में हैं और ये कुछ-Kुछ सब्जेक्स से हैं ये बीच में से घाया यह आपको नहीं पढ़ना हों ठीक है और इसमें आपको देखो क्या पढ़ना पढ़ेगा इगनेस पेटरलोजी सेडिमेंटरी पेटरलोजी और पेलैंटोलॉजी यह तो था थार्ड सेमेश्टर का संट सेमिस्टर की अगर हम बात करें तो देखो कोर कोर्स में आपको पढ़ना पढ़ेगा मेटामॉर्फिक वेटरोलॉजी स्ट्रेटिग्राफिक प्रिंसिपल्स एंड इंडियन स्ट्रेटिग्राफी और हाइड्रो जी यह आपके पास नहीं होगा स्किल एन्हांसमेंट कोर्स का दूसरा परट और फील्ड वर्क यह आप पे होगा तो देखो यह चीज़े वहां पर आपके सरफ पीसि जी जिए नोग पतर ओको पर पूरे पूरे च्हें महीने आपको फील्ड वर्क मतलब उस पूरे कोर्स के के दौरान अगर फील्डवर्क कराया जायगा और पूरे कोर्स के के दौरान अगर फील्ड कराया जाएगा तो तीन दिन से तो ज्याद यह करता ही कि ठेथा तो बीज़ विद्स इन था फिंश य९ सपॉर्ण चाहं पर य। यह रहने 3rd year आ चुका है 3rd year में 5th semester की बात करें तो core course में economic geology और geomorphology यह आप नहीं है यह आप नहीं है अब देखो यहाँ पर आपका यह जो DSE है दो है DSE 1 और DSE 2 यह आप करना पड़ेगा ठीक है 6th और आखरी semester की बात करें तो सब्जेक्ट्स हैं engineering geology और remote sensing and GIS ठीक है यह आप पर course नहीं है यह course नहीं है DSE 3 और DSE 4 आपको करना पड़ेगा तो इन ही माइनों की वज़े से जो BSC honors geology है मैं यह नहीं बोलों कि BSC honors वाले मनला जो BSC honors course है वो जादा अच्छा है H O N O U R S ठीक है वो जादा अच्छा है नॉर्मल BSC geology के मुकाबले ठीक है तो अगर आपको यह point clear है कि हां भाई में तो geology में career देखना है तो आप 100% आप यही वाला course यानि BSC honors geology में जाएं ठीक है ठीक है सर जाएंगे कौन से college में जाएंगे अरे है ना तुम्हारा भाई जिन्दा बताएंगा आने वाली वीडियो में ठीक है टॉप कॉलिजिस की वीडियो आएगी अभी प्याले स्लेबस वाला portion कवर गरने उसके बाद टॉप कॉलिजिस की वीडियो भी आएगी फिर टॉप recruiters की वीडियो भी आगे मतलब है मतलब डिटेल इंफॉर्मेशन आपको पूरी इसी चैनल पर मिल जाएगी ठीक है बस साथ बनाए रखना अब बढ़ते हैं आगे अब इस चीज़ को समझो यह क्या है कि सैमिस्टर वन की बात करें तो कोर्स आपका एबिलिटी एनहांस्मेंट पूर्स और कंपक्सरी कोर्स वन रहेगा और कोर्स ने इंग्लिश रहेगा और इसके 2 credit है और इसका practical आपको होगा देखो कोर कोर्स के आपको 4 credit मिलेंगे और कोर कोर्स का जो practical होगा मलब अर्थ सिस्टम साइंस को प्रैक्टिकल होगा उसको आपको 2 credit मिलेंगे दो credit points फिर कोर वह आपका देखो दो है ना कोर्स में भी एक तो अर्थ सिस्टम साइंस है दूसरा है मिन्रल साइंस इसमें आपको चार पॉइंट मिलेंगे और इसका जो प्रैक्टिकल होगा उसके दो पॉइंट और जैने इलेक्टिव टू जो आपने ले रखा है इसके इसका भी में आपको दिखाता हूँ अभी अभी अच्छे पॉइंट इसके ठीक है इसका है च्छे पॉइंट और टोटल क्रेडिट्स आपके होगे तो टोटल क्रेडिट होगे आपको ऐसी देखना पड़ेगा 20 ठीक है तो ऐसा आपका एक सेमिस्टर का सिस्टम रहने वाला है इसमें भी चीज़ अबिलेटी एनांस्मेंट कोर्स है और कंपल्सरी कोर्स है इसके दो क्रेडिट पॉइंट कोर्स थ्री जो है आपका मतलब इसका तो पहला कोर्स और अगर हम सिरीज से गिने शूर तो 123 ठीक है elements of geochemistry और क्रेडिट इसके चार इसको प्रेक्टिकल होगा उसके दो और कोर्कोर्स फॉर्थ की मैं बात करूं तो structural geology आपकी यह रहेगी चार क्रेडिट पॉइंट और प्रेक्टिकल के दो क्रेडिट पॉइंट और generic elective के भी शायद 6 elective point है हाँ 6 है credit point और total आपका रहेगा है 20 तो यह भी आपको समझ में आ गया तो यह आपका first or second semester हो गया थर्ड semester देखो अब थर्ड semester में क्या है को और कोर्स फाइव है आपका इग्नियस प्रेडिट लॉजी चार क्रेडिट पॉइंट और इसके जो प्रेक्टिकल होगा उसके दो क्रेडिट पॉइंट ठीक है और इसमें देखो जो कोर्कोर्स शिक्स है यानि सेडिमेंटरी प्रेडिट पॉइंट इसके प्रेक्टिकल के दो कोर्कोर्स 7 जो है आपका प्रेडिट पॉइंट इसके चार क्रेडिट पॉइंट इसके प्रेक्टिकल के दो और जैनरिक इलेक्टिव थर्ड के छह पॉइंट और इसके लिए नहांस्मेंट कोर्स में आपका फील्ड वर्क वन होगा उसके भी दो ग्रैडिट पॉइंट तो टोटल इसमें देखो शुरू वालों में 20-20 ते स्याद इसमें 26 हो गए ठीक है अब बढ़ते हैं आगे सेमेस्टर फॉर्थ की बात करें तो कोर्कोर्स एट है आपका उसका प्रैक्टिकल है फिर ऐसे कोर्कोर्स नाइन है उसका प्रैक्टिकल फिर कोर्कोर्स टैन है और उसका प्रैक्टिकल तो भही यहाँ पर तीन कोर्कोर्स होगे Metamorphic Petrology उसमें आपके चार Credit Point और Practical के 2 Statigraphic Principles and Indian Statigraphy चार Credit Point और Practical के 2 Hydrogeology उसके भी चार Credit Point और Practical के 2 और जो Fieldwork 2 होगा आपका उसके दो Credit Point और जो Generic Elective 4 के शायद 6 होंगे और Total इसके 26 हो जाएगा तो वो यहां पर लिखा हुआ है बढ़ते हैं आगे Semester 5 का देखो Core Course 11 और उसका Practical Economic Geology 4 Credit Point और 2 Credit Point Core Course 12 की बात करें नाम है Geomorphology 4 Credit Point और Practical के 2 Credit Point Discipline Specific Elective 1 DSE ठीक है इन्होंने आपट DCE लिख दिया इसको DSE 1 होना से यह था और 4 Credit Point और इसका जो Practical होगा उसके 2 Credit Point ऐसी DSE 2 जो है आपका उसका 4 Credit Point उसके Practical के 2 और इस पर Total कितने है Total देख लो 24 Credit Point है ठीक है Total Change हो रहा है न अर बार Semester 6 की बात करें तो यहाँ पर आजाओ Semester 6 Core Course 13 Engineering Geology Credit Point 4 इसके Practical के 2 Core Course 14 की बात करें तो Remote Sensing and GIS 4 Credit Point और उसके Practical के 2 Point और DSE 3 के 4 और उसके Practical के 2 DSE 4 के भी 4 Point उसके Credit के 2 और Total की बात करें तो यहाँ पर भी 24 ठीक है और यह आप के हो गए है Semester 6 के 6 हो गए है पूरे पता ही नहीं चला यह सारे हो गए है और Total आपको जो Credit Point होगा तीन साल का पूरी उसका तो वो 140 Credit Point रहना वाला है तो देखो अब यहाँ पर आपको बता चला कि भाई इसमें कितने सारे Course है जो आपके Geology के Skill Set को एनांस करेंगे ठीक है Skill Set को एनांस करेंगे तो आप एक अच्छा Geologist और एक अच्छा Career बना सकते हैं इन स्किल्स की मंदद से और अगर BSC Geology देखें तो वहाँ पर Theoretical Course है और थोड़ा Practical है हाल का फुलका और फील्डर को आपके काफी कम होता है मतलब मतलब शहएद दो तीन ही ट्रिप्स होती है वो पी थीन-तीन दिन की ठीक है तो वनलब उतने में क्या ही फील्ड वर्क सीखता है आदमी मजे करने जाते हैं लोग ठीक है हमें लोग जाते हैं घूमते फिरते हैं सेल्फी यह है सेल्फी मैंने ले लिया अच्छा बई क्या कहते हैं किसी का बोन आजा इसके चक्कर में कॉपी राइट कि हमारे गाने का प्रमोशन कर रहे हो चलो ठीक है आगे बढ़ते हैं अब देखो वीडियो वैसे ही काफी लंबा हो गया कोई बात नहीं यह शायद वीडियो लंबा ही होगा अब आ रहा है स्लेबस देखो अभी तक तो आपने सिस्टम को समझा अब स्लेबस आ रहा है दो देखो यह है कोर्स जियोलोजी पेपर वन अर्थ साइन्स सिस्टम अर्थ सिस्टम साइन्स इसमें आपके क्रेडिट थियोरी के चार पॉइंट है प्रैक्टिकल के दो पॉइंट है थियोरी लेक्टर्स की बात करें तो यूनिट वन है आपकी अब आई होप ज़्यादा क्लियर दिख रहोगा यह देखो यूनिट वन में है आपका अर्थ हैसा प्लैनेट इसमें क्या है होलिस्टिक अंडरस्टेंडिंग अफ डाइनमिक प्लैनेट अर्थ जो हमारा यह डाइनमिक प्लैनेट है अर्थ इसकी होलिस्टिक अंडरस्टेंडिंग आपको चाहिए थ्रू एस्ट्रोनॉमी की मदद से अब देखो यह कितना अलग टॉपिक है बेसे जियोलोजी में यह नहीं है फिर आपको अर्थ की जियोलोजी समझने है फिर जियोलोजी समझने है मेटेयोलोजी एंड ओशिनोग्राफी ठीक है इसमें आपका दूसरा टॉपिक जो है यह है इंट्रोडक्शन तो वेरिस ब्रांचेस अब और साइंस अगला है जनरल करेक्टरिस्टिक्स एंड ओरिजिन ऑफ दे उनिवर्स फिर अगला है सोलर सिस्टम और इस प्लैनेट्स नेक्स्ट टॉपिक दे टेरेस्ट्रियल और जोवियन प्लैनेट्स तो यह आपको मिल दाएगा मेरे चैनल पर मेटोरॉइट्स एंड एस्टेरॉइट्स यह भी आपको अलका फिलका मिल दाएगा अर्थ हिंद सोलर सिस्टम ओरिजिन साइशेप मास देंसिटी रोटेशन एंड रिवालिशन पैरामेटर एंड इस एच यह पोर्शन आपको पूरा का पूरा मेरे चैनल पर यहनी स्टडी फॉर नॉलिज पर मिल जाएगा ठीक है मेरे नहीं हमारा शब्दा वाइली के लिए माफी चाहूंगो जल्दवाजी में हो जाता है ठीक है तो ऐसनी कि सरा आपने तो पहली वीडियो में तो कहा था कि बड़े हमारा चैनल है और आज कहरो मेरे चैनल है और नारा दोजब हमारे यह वाई सेनल ठीक है वो निकल जाता है चलो आगे देखते हैं यूनिट टू ठीक है यह है तुमारी यूनिट तू अब इसको देखो अब श्माइनिक फिल्ड जाएं यह बहुत चैप्टर का नाम है अप्ट्स अप्रेश्स अप्राइब पर श्माइनिक फिल्ड फॉर्मिशन अफ्कोर मेंडल करस्ट है डिस्फिर एक्मोस्फिर एंद भायो से यह आपको मिल जाए कान थे स्कोर एंद प्रोडक्शन इसमें concept of plate tectonics, sea floor spreading and continental drift में ने कराया हुआ है, geodynamic elements of earth, mid oceanic ridges, trenches, transform faults and island arcs, तो ये सब कुछ करा रहा है, शायद island arcs ना करा रहा हो, मुझे ध्यान नी आ रहा है, बट ये चीज़ा करा रहा है, origin of oceans, continents, mountains and drift valleys, ये शायद ना कराया हो, थोड़ा बट कराया हो, earth quake and earthquake belts ये करा रहा ह है, belts ना कराया हो, बट अर्थ quake को detail में समझाया है, और उसके PS waves बताई है, volcanoes, types, products and deer distribution, ये आपको पूरा का पूरा चैनल पर मिल जाएगा, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चैनल, search मानना पड़ेगा, study for knowledge, ठीक है, उसके आपको प्लेलिस section में जाना पड़ेगा physical geology के ये part है, मतलब आपके यहां तो earth science system है, DSC geology के syllabus को देखके मैंने कराया जा, तो वहाँ पर physical geology इसका नाम है, और उस playlist में आपको ये videos मिल जाएगी, दोनों ही languages में, हिंदी में भी और English में भी, अच्छा, हिंदी और English में कैसे, समझाया है भी, हिंदी में होगा किसी videos में और कुछ videos में, मतलब एक videos का मैं दो टाइप से बनाता था, पहले मतलब हिंदी में भी समझाया और English में भी समझाया था, आप खेर मैंने totally Hindi कर दिया है, और दूसरी चीज़, ज़रूर बताने साहूंगा आपको कि notes, क्योंकि मैं English medium से रहा हूं, तो notes आपको English medium में मिल कि explain, और समझाया आपको Hindi medium में जाए, यानि explanation आपका Hindi में रहेगा, ठीक है, तो बच्चे बोलते हैं कि सर, Hindi में कराई है, तो देखो यार मैं नहीं हूं Hindi medium से, तो मैं उस पे अभी तो नहीं कर सकता, शायर इन future में इतनी Hindi सीकलों कि Hindi में भी आपके लिए notes तयार करो, बट अ बढ़ते हैं unit 4 की तरफ, यह आपकी unit 4, यह रही, hydrosphere and atmosphere तो यह आपको मिल दाए चैनल पे, oceanic current system and effect of Coral Coriolis force, यह मुस्किल मिलेगा, concept of ecstasy, land air sea interaction, wave erosion and beach processes, atmospheric circulation, weather and climate changes, earth's heel budget, तो यह काफी नहीं है chapter है, इसमें से मनलब बहुत कम पार्ट आपको channel पर मिलना लाँ, शायर ना ही मिले, बट यह unit 5 है, soil, soil processes of formation, soil profile and soil types, यह आपको पूरा का पूरा मिल दाएगा, ठीक है, short and crisp notes, आपको से मिल जाएंगे, और explanation आपको मिल दाएगा, तो यह आप channel पर जा सकते हैं, और डून सकते ह बढ़ते हैं, यह application in geological studies, ठीक है, अगला है history of development in concepts of uniformitarianism, catastrophism and neptunism, laws of superposition and final succession, अगला है introduction to geology and geomorphology of Indian subcontinent, ठीक है, तो इतनी चीज़ें इसमें, यह मैंने नहीं कराया हुआ है, ठीक है, तो यह आपको बुक से पढ़ना बढ़ेगा फिलाल करे, बढ़ते हैं, unit 7, cosmic abundance of elements, इसमें कहा है, distribution of elements in solar system and in earth, यह आपको मिल दाएगा, chemical differentiation and composition of the earth, composition of the earth मिल दाएगा, chemical differentiation शायद ना मिल पाए, general concepts about geological cycles and mass abundance, geochemical cycles, sorry, properties of elements, geochemical behavior of major elements, और आखिर में है mass conservation of elements and isotopic fractionation, तो दोस्तों, मैं आपको क्लियर कर दूँ, कि आपको यह सब चीज़ें क्यों नहीं मिलेंगे, चैनल पर यह जो चीज़ें हैं, यह आपको इसलिए नहीं मिल पाएगे, क्योंकि मैंने जब यह syllabus करवाया था, तो मैंने, जब मैं BSA Geology कर रहा था, तो मेरी BSA Geology है, ठीक है, तो उस syllabus को दीखते होई करवाया था, बटे यह syllabus है, यह BSA Honors का है, तो इसका आपको कुछ कुछ पार्ट, 50% पार्ट, जितना भी पार्ट आपको चैनल पर मिल जाएगा, बस उसके लिए आपको क्या करना है, study for knowledge search माना, playlist section में जाना है, physical geology में, वहाँ पर आपको यह मिल जाएगा, हिंदी और English तोनों ही language में, अब देखते हैं, आपके practicals क्या क्या है, ठीक है, यह है, यह है practical, study of major geomorphic features and the relationships without crops through physiographic models, दूसर है, detailed study of topographic sheets and preparation of physiographic description of an area, अगला है, study of soil profile of any specific area, अगला है, study of distribution of major lithostratigraphic units on the map of India, next, study of distribution of major dams on map of India and their impact on river systems, अगला है, study of major ocean currents of the world, अगला है, study of seismic profile of a specific area and its interpretation, ठीक है, तो अब यह है, suggested books आपकी, ठीक है, बुक्स की मैंने पूरी 46 minute की वीडियो बनाई है, ठीक है, 46 minute की वीडियो, इतनी बड़ी, क्यों बनाए है सर, क्योंकि उसमें 24 subject, अगर आप किसी भी exam की preparation कर रहे हो, या कोई भी course कर रहे हो geology से related, तो उसमें आपको 24 subjects की books के नाम मिल जाएंगे, और मैंने हर एक subject की कम सकम 3-4 books बताई है, और उन 3-4 books में भी best book मैंने बताई है, जो आपके लिए हो सकती है, तो आप उस वीडियो को चैनल पर जाके देख सकते हैं, books for geology करके मैंने डाली है, और यह आपको मिलेगा, all about geology playlist पे, ठीक है, उसमें आपको geology के बारे में हर एक information मिलेगी, उस playlist में, अभी वो playlist तैयार हो रही है, तो उस playlist में मिल जाएगी है, हाला कि अभी देख उसमें 3-4 वीडियो आज शुकी है, ठीक है, तो उस मतलब all about geology playlist जो मैं बना रहा हूं, उसको देख से क्या है, geology से related, जि students ने मुझसे मांग करी, वो सब कुछ मैं उसमें दूँ, ठीक है, चलो बढ़ते हैं आगे, सर प्रोमोशन नहीं करते रहो गया अब ना, 26 की वीडियो बना दी, प्रोमोशन के शिक्कर में, है, चलो अगला देखो, course, core course है, geology paper to mineral science, देखो अभी तुमारे first semester का हिस labor चल रहा credit science में, theory में 4 points, यह तो बता दिया, theory lectures की बात करते हैं, सीधे आजाते हैं, slivers पे unit 1, अब देखो, crystallography, crystallography, unit 1, elementary ideas about crystal morphology and in relation to internal structures, ठीक है, crystal parameters and indices, यह चीज़ आपको चैनल पर मिल जाएगी, crystal symmetry and classification of crystals into 6 systems and 32 point groups, तो यह आपको चैनल पर मिल जाएगा, पूरा का पूरा, crystallography करके playlist बनाई है, नहीं वाली देखना, ठीक है, पुरानी भी है, उसमें crystallography and mineralogy करके, उसमें short में दिया है, और काफी कम चीज़ें कराई हैं, बड़े इसमें आपको काफी कुछ मिल जाएगा, दूसरा है unit 2, तो नहीं वाली playlist देखना, यह सेस्ट करूँगा, वो crystallography नाम से डाल दिया है, शायद 2022 भी लिखा उसमें, ध्यान नहीं आता, ठीक है, unit 2 की बात करें, तो crystal symmetry and projections, elements of crystal chemistry and aspects of crystal structures, stereographic projections of symmetry elements and forms, ठीक है, तो इस से आपको कुछ नहीं मिलने वाला, मेरे चैनल पर, ठीक है, इस unit से, तो य इन फ्यूचर में यह सब कवर करूँगा, अब यह देखो, unit 3 rock forming minerals, तो यह आपको मिल जाएगा, पूरा-पूरा, minerals, definition and classification, physical and chemical properties, composition of common rock forming minerals, silicate and non-silicate structures, यह आपको मिल जाएगा, ccp and hcp structures, अचा यह शायद नहीं कराया हुआ, और unit 4 properties of light and optical microscopy, यह आपको अच्छे से एकदम detail मे अप्टिकल प्रॉपर्टी तो पूरी कराई है, ठीक है, optical microscope भी तो नहीं बोलों, अब अप्टिकल प्रॉपर्टी में पूरी कराई है, ठीक है, जो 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 जी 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 में काम आती, तो वह आपको वहां पर मिल दाएगा, crystalography और mineralogy वाली playlist में, अच्छा के देखें, इसमें और भी है, देखो और क्या है, nature of light and principle of optical mineralogy, तो यह कराई रखा है, introduction to petrological microscope, इसकी भी पूरी एक वीडियो बना रही है, and identification of common rock, era, and common rock forming minerals, ठीक है, तो petrological microscope की या, इसे हम simple microscope भी बोलते हैं, या petrographic microscope भी बोलते हैं, तो इसकी पूरी वीडियो मिल जाएगे, आपको notes के साथ, उसमें हर एक पार्ट का अच्छे से detail में समझाया है, कि कैसे कैसे इस पार्ट को हम समझ सकते हैं, और यह भी समझाया है, कि कै कैसे आप इसको यूज करोगे, ठीक है, मिला जादा detail में को नहीं समझाया, क्योंकि यूज करने के लिए सामने समझाया जा सकता है, या फिर वीडियो में मेरे पास microscope हो, तो इतना पैसा है नहीं भी अपने पास के मैं एक microscope तुम सब को समझाने के लिए खरीद लूँ, तु मैंने मिनरोलोजी के अंदर कराया, प्ले लिस्ट में अच्छा आप देखो इसका, प्रैक्टिकल्स, प्रैक्टिकल्स में क्या क्या है, आपके इसको देखते हैं, प्रैक्टिकल्स में इसमें, observation and documentation of, sorry, observation and documentation on symmetry of crystals, अगला है, study of physical properties of minerals in hand specimen, Silicates में, Oliven, Garnet, Andalucyte, Silimonite, Kayanite, Storolite, Barrel, Tormaline, Augite, Oh, तुमकी नाराज हो रहे हो, Actinolite, Trimolite, Hornblend, Serpentine, Talc, Muscovite, Biotite, Phlogopite, Quads, Orthoclase, फिर Quads की Varieties में क्या क्या है, अच्छा फिर यह भी हैं प्लैजियोक्लेज, Microcline, Nepheline, Sodalite, Xeolite, फिर Quads की Varieties में देखो, Chert, Flint, Chalcedony, Agate, Jasper, Amethyst, Rose Quads, Smoggy Quads, Rock Crystal, इतनी चीज़ें आपको पढ़नी है, Native Metals, Non-Metal, Sulphites, Oxides, Copper, Sulphur, Graphite, Pyrite, Corundum, Magnetite, ठीक है, आगे, Hydroxides, Helites, Carbonates, Sulphates, Phosphates, इसमें भी, Coelomeline, P-Silent, यह होगा मेरे अनाजर से, Fluorite, Calcite, Malachite, Gypsum, और Appetite, इसमें कावी सारी चीज़ें मेरे ले भी नहीं है, ठीक है, इसलिए कुछ चीज़ें पहली बार पढ़ रहा हूं, Study of some key silicate minerals under optical microscopy and their characteristic properties, तो यह प्रैक्टिकल्स का है आपका, और यह आपको बुक्स के नाम suggest करें और मैंने तो बनाई रखी है, इस फेक नजर मार लो, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, इस फेक नजर मार ले ना, और आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अब देखो, Core-Course, ठीक है, Core-Course Geology Paper 3, इसमें है, Elements of Geochemistry, बागी तुम्हें पता ही है, अब सिद्धे हम आते है, Unit 1 पे Unit 1 की बात करें, तो इसमें क्या क्या है, Concepts of Geochemistry, Introduction to Properties of Elements, The Periodic Table, Chemical Bonding, States of Matter and Atomic Environment of Elements, Geochemical Classification of Elements, तो यह portion मैंने नहीं करा है, यह आपको पूरा-का-पूरा 11-12 की Chemistry की बुक्स में मिल जाएगा, Unit 2, Layered Structure of Earth and Geochemistry, Composition of Different Earth and Reservoirs and their Nucleides and Radio Activity, Conservation of Mass, Isotopic and Elemental Fractionation, Concept of Radiogenic Isotopes in Geochronology and Isotopes, Topic Tracers, तो यह तो आपको नहीं मिलने वाले चैनल पर ठीक है, अगला है, Unit 3, Element Transport, Element Transport में बात करें, अच्छा, मैं कुछ छोड़ा तो नहीं, नहीं, Element Transport में देखो, जो भी था वो, Advection and Diffusion, Chromatography, Aqueous Geochemistry में बेसी Concepts of, Basic Concepts and Spatiation in Solutions, EH-PH Relations, EH-PH Relations अलगा है, elements of Marine Chemistry, Mineral Reactions में आपको Digenesis and Hydrothermal Reaction देखना है, यह आपको तो नहीं मिलने वाला चैनल पर मेरे चैनल पर at least, हमारे चैनल पर at least, Unit 4, देखो, Geochemistry of Solid Earth, The Solid Earth, Geochemical Variability, Magma and Its Products, Magma and Its Products मिल दाएगा, बाकी चीज नहीं मिलेगी, The Earth in the Solar System आपको मिल दाएगा, The Formation of Solar System आपको मिल दाएगा, hypothesis डाल रखी हैं काभी सारी, Composition of the bulk silicate Earth मिल दाएगा, नहीं, यह शायद ना मिलें, तो इतनी चीज़ें आपको मिल दाएगे और कुछ चीज़ें आपको नहीं मिल दाएगे, बट यह Earth in the Solar System, Solar System आपको पूरा मिल दाएगा, Formation of Solar System मिल दाएगा, hypothesis आपको मिल दाएगे, Unit 5, Unit 5 की हम बात कर रहे थे, इसमें क्या क्या है, Geological Behavior of Selected Elements like Si, Al, K, Na, मतलब Silicon, Aluminium, Potassium and Sodium और एट सेक्टर भी है, Practicals देखो, Practicals में क्या क्या है, Types of Geochemical Data Analysis and Interpretation of Common Geological Plots, Geochemical Analysis of Geological Materials, और आखिर में है, Geochemical Variation Diagrams and its Interpretations, बुक्स के नाम देख लो, और वीडियो को में बढ़ाते हैं आगे, ठीक है, अब आजाते हैं, Paper 4 पे, Paper 4 पे, Structural Geology है, इसका नाम, बागी चीज़ ने तो पते ही हैं तुम्हें, ठीक है, अब देखो, इसमें क्या है, Unit 1 में Structure and Topography, Effects of Topography and Structural Features, Topographic and Structural Maps, Importance, और इनी की Importance, Representative Factors of the Map, Unit 2 देखो, Stress and Strain in Rocks, Concept of Rock Deformation, Stress and Strain in Rocks, Strain Ellipses of Different Types and Gear, Geological, Significance, और Planar and Linear Structures, इसमें Concept of Depend Strike है, यह आपको चैनल पर मिल दाएगा, Outcrop Patterns of Different Structures, यह भी मिल दाएगा, बढ़ते हैं आगे, Unit 3, अब देखो, Unit 3 में किया है, Folds, तो Folds में भी काफी चीज़ है, Fold Morphology, Geometric and Genetic Classification of Folds, Classification of Folds आपको मिल दाएगा, चैनल पर, Introduction to the Mechanics of Folding, Buckling, Bending, Flexural Slip and Flow Folding, तो यह आपको यह जो Mechanics of Folding के, यह आपको देखनी पड़ेगी, Unit 4 है, Unit 4, Foliation and Lineation, इसमें क्या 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 है, Description and Origin of Foliations, इसके अंदर भी काफी सारी चीज़ें है, Axial Plane Cleavage and its Tectonic Significance, दूसरा है, Description and Origin of Lineations and Relationship with the Major Structures, तो यह उनिट 5 में है, Fractures and Faults, Geometric and Genetic Classification of Fractures and Faults, तो Fracture and Faults के Classification आपको चैनल पर मिल जाएगा, बट वो Geometric और Genetic हों, यह ज़रूरी नहीं है, Effects of Faulting on the Outcrops, और बाद में है, Geologic, Geomorphic Criteria for Recognition of Walls and Fault Plane Solutions, बढ़ते हैं आगे Practicals की तरफ, तो यह हैं आपके Practical, देखो क्या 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 है, इसमें Basic Idea of Topographic Contours, Topographic Sheets of Various Scales, अगला है, Introduction to Geological Maps, Lethological and Structural Maps, नेक्स है, Structural Contouring and Three-Point Problems of Deep and Strike, ठीक है, अगला है, Drawing Profile Sections and Interpretation of Geological Maps of Different Complexities, Exercises of Stereographic Projections of Mesoscopic Structural Data, और इसमें भी क्या है, Planar, Linear, Folded, एड़्सेटरा, ठीक है, अब बुक्स का नाम आप देख सकते हैं, यह हैं आपकी बुक्स के नाम, और बाकी बुक्स के पर मैंने वीडियो एक बनाई रखिया, आप यहां तो सीरी से वहां से देख सकते हैं, तो यह हो गया होगा, बढ़ते हैं आगे, अब अगला कोर्स आगया है, जी लॉजी का पेपर फाइव, इसका नाम है इग्नियस पैट्रोलॉजी, ठीक है, बाकी चीज़ें आपको बता है, सीधे आते हैं, यूनिट वन पे, यूनिट वन की बात करों, सरने आते हैं, और मोड औफ अ करेंस पैट्रोलॉजी चैनल पर, वाला है unit 3 में में है phase diagrams and petrogenesis इसमें क्या-क्या है binary and ternary phase diagram understanding crystal melt equilibrium in basaltic and granitic magmas और उसके बाद है मैगमा जनेरेशन क्रेस्टेंड मैंटल दियर एंप्लेस्मेंट एवलुशन तो मैगमा के बारे में वीडियो मैंने डाली हुई है और यह बाकी चीज़ें नहीं है चैनल पर यूनिट फोर की बात करें तो यह है आपका मैगमेटिजम इन डिफरेंट एक्टोनिक सैटिंग्स मैगमेटिजम इन डा ओशियन डोमेंज मो आर बी और ओ आई भी ठीक है अब यह क्या चीज़ है यह तो आपको पता सिल जाएगा चलिए पढ़ते पढ़ते अगला है मैगमे फ्रेटिज्टफिए प्रेटिजम इनिव इवकिन द्रोक है पिट्रोगेश्टी माविश यूवाच यूवट इंद अडियू बं मदे साल्खिया जाएग अथा जाएदे नेशा ईट्रोगेट है इसमें जाद़े विवह कुछ है है यह प्रेक्टिकल नेविश डिखते है practicals और suggested reading एक साथ देख लेते हैं इसमें जादा कुछ है नहीं देखो प्रैक्टिकल्स की बात करें तो study of important igneous rocks in hand specimen and thin sections granite granodiorite diorite gabbro anorthosites ultramathic rocks basalts andecites trachite rhyolite और decite यह dekite जो भी सो पढ़ते होंगे और यह books के नाम है इनको देख लेना इनको मैं नहीं उता रहा हूं ठीक है बढ़ते हैं आगे अगला जो है आपका core course core course geology वह है paper six paper six में है आपके पास sedimentary petrology और इसमें आपको credits पता हैं अब सम्म करते हैं सिरह syllabus की बाद और रेडी ही वीडियो काफी बड़ा हो सुका है बट कोई बात नहीं अच्छा देखो यूनिट वन में क्या है origin of sediments इसमें क्या क्या है weathering and sedimentary flux physical and chemical weathering soils and paleozoles तो यह आपको कुछ से चीजें चैनल पर मिल जाएंगी यूनिट 2 में आपका sediment granulometry grain size scale particle size distribution environmental connotation particle shape and fabric ठीक तो यह आपको खुद से books वोगरे से यह कहीं और से आपको करना पड़ेगा यूनिट 3 की बात करते हैं तो यूनिट 3 में sedimentary textures structures and environment यह आपको चैनल पर मिल सकता है fluid flow sediment transport and sedimentary structures उसमें भी क्या क्या चीज़ है types of fluids laminar versus turbulent flow particle entrainment transport and deposition ठीक है अगला क्या है paleo current paleo current analysis उसमें paleo currents for different sedimentary environments और आखिर में है sedimentary structure primary and sin sedimentary structures ठीक है यूनिट 4 देखो varieties of sedimentary rocks में क्या क्या है silik plastic rocks conglomerates sand stones mud rocks और इसमें है carbonate rocks controls of carbonate deposition components and classification of limestone dolomite and dolomitization ठीक है और यूनिट 5 में हैं आपका diagenesis यह देखो यूनिट 5 में क्या है diagenesis concepts of diagenesis stages of diagenesis compaction and cementation practicals की बात करें तो यह आपका practicals है exercises on sedimentary structures particle size distribution and statistical treatment paleo current analysis petrography of plastic and non plastic rocks through the hand specimens and thin sections और suggested books आप यहां पर देख सकते हैं ठीक है पॉस्ट करके आप कर सकते हैं अब अगले core course की तरफ बढ़ रहे हैं जिसका नाम है paleontology ठीक है unit one fossilization and fossil record nature and importance and importance of fossil record fossilization processes and modes of preservation तो आखिर का topic है और fossilization definition आपको channel पर मिल जाएगी ठीक है और यह आखिर के दो टीक है unit two में है taxonomy taxonomy and species concept species concept ठीक है अगला है species concept with special reference to paleontology taxonomic hierarchy theory of organic evolution interpreted from fossil record तो जैसे organic evolution है मनलब evolution of horses एक videos मैंने डाल रगी है चैनल पर unit three में है invertebrate सब्सक्राइब ब्रीफ इंट्रोड़क्शन तो इंपॉर्न इंवर्टिब्रेट ग्रूप जैसे बाइलिपिया गैस्टोपोड़ा ब्रैक्योपोड़ा एंड यह बाइस्ट्रेटिग्राफिक्स तो इन इन तीनों के पर ने वीडियो बना रखिये है सिग्निफिकेंस ऑफ एमोनाइट्स इन मिजो जोईग बायो स्ट्रेटिग्राफिक्स एंड यह पैलियो बायो जोग्राफिक इंप्लिकेशन फंक्शनल एडप्टेशन इन ट्राइलोबाइट्स एन एम्मोन नॉइट्स तो और आमनाइट्स की आपको वीडियो मिल जाएगी एमाइट्स का मिल जाएगी ठीक है तो सिर्फ इतना ही मिलेगा अचा ट्रेम की बात करें तो origin of vertebrates and major steps in vertebrate evolution ठीक है तो vertebrate evolution में आपको humans evolution की video मिल जाएगा mesozoic reptiles with special reference to origin diversity and extinction of आगे क्या है dinosaurs और sorry मैं तब से evolution of humans humans कर रहा हूँ evolution of humans नहीं मैंने evolution of horse कराया है and intercontinental migration तो मैंने सिर्फ evolution of horse करा रहा है आपके course में से human evolution आपको कुछ करना पड़ेगा ठीक है तो जो जो चीज़े मैं बता रहा हूं कि यह मैंने करा रखा है तो यह आप चैनल पर जाकर दीख सकते हैं बागी चीज़ें आपको फिलाल के लिए खुछ से करनी पड़ेगी जब तक कि मैं बेसी जी जीओ लॉजर को को चैनल पर करा नहीं देता हूं यूनिट 5 देखो इंट्रोड़क्शन तो पैलियो बाटमी गवांडवार्ना फ्लोर आपको मिल जाएगा इंट्रोड़क्शन तो इकनोलोजी ठीक है यह यह आपको चैनल पर मिल जाएगा यूनिट 6 की बात करें तो आप यह शायद शायद मिल जाएगा मैं कंसर्म नहीं बड़ इस श्ट्रीग राफी में एक बाट चैक कर लेना एप्लिकेशन और फॉसल इन इस ट्रीग्राफी बाई जोन्स इंडेक्स फॉसल्स को रिलेशन पर वीडिया को मिल जाएगा अगला है रोल्स आप फॉसल इन सीक्वेंस ट्रीग्राफी फॉसल एंड पैलियो सब्सक्राइब इस पैलियो इकोलोजी इसमें क्या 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 है आपके पास study of fossils showing various modes of preservation study of diagnostic morphological characters systematic position stratigraphic position and age of various invertebrate vertebrate and plant fossils सबुक्स के कुछ नाम है यह आप देख सकते हैं पाउस करके और हम बढ़ रहे हैं पेपर 8 यानि metamorphic pathology की तरफ सीधे unit 1 पर आते हैं unit 1 पर आते तो metamorphic metamorphism controls and types ठीक है उसमें definition of metamorphism factors controlling metamorphism types of metamorphism contact regional false zone metamorphism impact metamorphism तो यह chapter आपके complete channel पर अप लब्द है available है मिल दाएगा unit 2 में क्या है metamorphic faces and grades यह मिल दाएगा index minerals यह शाहर ना मिले कीमोग्राफिक projections यह भी नहीं मिल दाएगा metamorphic zones and iso grades concept of metamorphic faces and grade यह शाहर मिल दाएगा metamorphism and tectonism इसमें क्या है relationship between metamorphism and deformation यह शायद मिल दाएग मुझे पहला करेक्ली याद नहीं आ रहा कि मनें काफी पहले कर आएगा अगला है metamorphic mineral reactions prograde and retrograde यह भी शायद मिल सकता है prograde और retrograde तो मिल दाएग और metamorphic mineral reactions मिलेंगे यह मुश्किल है unit 4 है magmatites and their origin metasomatism and role of fluids in metamorphism तो इस chapter का भी काफिस से आपको मिल दाएगा unit 5 देखो unit 5 में क्या है metamorphic rock associations cysts, nices, condolites, chernokites, blue cysts and echelogites तो यह chapter आपको खुद से करना चाहिए ठीक है इन chapter काफी boring होते है मतलब पढ़ाने के लिए बोरिंग क्योंकि theory है याद करनी है तो यह तो आपको करना पड़ेगा न भई ठीक है क्या पता है इनी future में करा हूँ practical की बात करें तो देखो megascopic and microscopic study textural and mineralogical of the following metamorphic rocks, low grade metamorphic rocks serpentinites, albite, epidote, chloride, quartz cyst, slate, talc, tremolite, calcite, quartz cyst ठीक है फिर एकला है medium to high grade metamorphic rocks जैसे की नीसेस, amphibolite, hornfels, garnetiferous cysts, silimonite, kyanite bearing rocks, granulites, eclogite, depocyte, forest right marble और इसके बाद यह लैबोरेटरी exercises in graphic plots for petrochemistry and interpretation of assemblages और यह है आपकी books फिर बढ़ते हैं अगले course की तरफ paper 9 ठीक जिसका नाम है stratigraphic principles and Indian stratigraphy ठीक है सीदे इसीदी unit 1 पे आते हैं principles of stratigraphy fundamentals of lethal bio and chronostratigraphy introduction to concepts of dynamic stratigraphy chemostratigraphy, seismic stratigraphy, sequence stratigraphy तो इससे आपको सिर्फ stratigraphy और principles of stratigraphy stratigraphy की definition और principles of stratigraphy आपको मिल जाएगा लीथो बाई और क्रोनों यह शायद ना मिले शायद मिल भी जाए चेक कर लेना ठीक है stratigraphy playlist में अब बढ़ते हैं unit 2 की तरफ code of stratigraphic nomenclature इसमें क्या क्या है international stratigraphy code development of standardized stratigraphic nomenclature फिर है concepts of stratotypes उसके बाद है topic global stratotype selection and point gssp brief introduction to the concepts of lethal stratigraphy biostratigraphy chronostratigraphy seismic stratigraphy और chemostratigraphy उसके बाद है magnitude stratigraphy फिर अगला topic sequence stratigraphy and their subdivisions with examples unit 3 में है principles of stratigraphic analysis faces concept in stratigraphy walters या walder's law of faces ठीक है अगला है concept of paleo geographic reconstruction तो हमने जो भी सिम में stratigraphy पढ़े थी वो इससे काफी लगती तो बहुत जादा डिटील है हमने तो एक दम theoretical stratigraphy बढ़े थी और बस principles ही पढ़े थी लॉजिक्स में कम था theoretical जादा था unit 4 दिको physiographic and tectonic subdivisions of India यह मिल जाए ब्रीफ इंट्रोड़क्शन to the physiographic and tectonic subdivisions of India introduction to Indian shield introduction to proterozoic basins of India geology of Indian and kadapa basins of India तो यहाला topic आपको मिल दाएगा proterozoic basins आपको मिल दाएगा Indian shield मिल दाएगी तो यह आपको मिल दाएगा unit 5 में देखो fenerozoic stratigraphy of India इसमें paleozoic succession of kasmir and its core relatives from spiti and dhanskar stratigraphy आपको मिल दाएगा structure and hydrocarbon potential of Gondwana basins मिल जाएगे mesozoic stratigraphy of India मिल जाएगा tricyc successions of spiti jurassic of kaj cretaceous success of kaveri basins cenozoic stratigraphy of India में kaj basins shivalic successions asam and man and arakana basins stratigraphy and structure of krishna godavari basins kaveri basins bombay offshore basin kach and sauras basins and their potential of hydrocarbon exploration अब जो यह वाल आपका chapter है unit 5 इसमें से आपको 90% आपको channel पर मिल दाएगा available है ठीक है Hindi और English दोनों languages में और notes in English में ठीक है तो यह आपको पूरा मिल दाएगा अब आते unit 6 पे तो आपको इसको ढूण लें क्या करना पड़ेगा study for knowledge search tomorrow उसके बाद जाओ stratigraphy नाम की playlist में और पढ़ना सुरू करो unit 6 में volcanic provinces of India मिल जाएगा उस और नहीं मिलेगा सब्सक्राइब केम्रियन बाउंडरी पर्मियन ट्राइसिक बाउंडरी यह शाहिए जीलोजिकल time scale में है शाहिए प्रेक्टिकल्स में देखवा आप सब्सक्राइब इंडिया इंटिफिकेशन of major stratigraphic units दूसरा है study of rocks enhanced specimens from known Indian stratigraphic stratigraphic horizons और अगला है drawing various paleo paleo geographic maps of pre-cambrian time और फूर्थ है study of different proterozoic supercontinent reconstructions बुक्स की बात करें तो यह आल यह आप बढ़ते हैं अब हम बढ़ रहे हैं paper 10 की तरफ hydrogeology इसमें क्या क्या है introduction and basic concepts introduction and basic concepts scope of hydrogeology and its societal relevance hydrological cycle precipitation evapotranspiration runoff infiltration and subsurface movement of water तो यह वाला पाहट है इसका यह आपको पूरा मिल जाएगा channel पर rock properties of properties affecting groundwater vertical distribution of subsurface water यह भी मिल जाएगा उस और सब वर्टिकल डिस्टिपिशन आपको ground water के मिल जाएगा उने करा रहा है ताइप महलब वही बात होगे subsurface साय उसी को कहते है ठीक है types of aquifer मिल जाएगा aquifer parameters anisotropy and heterogeneity of aquifer aquifers पे मिल जाएगा types of aquifer और parameters सो मिली जाएगे बट यह आखिर को topic यह चेक कर लेना वीडियो में unit to groundwater flow Darcy's law and its validity मिल जाएगा intrinsic permeability and hydraulic conductivity ground water flow rates and flow direction laminar and turbulent groundwater flow groundwater के बारे में थोड़ी सी वीडियो करा ही है तो वह आपको चेक करनी पड़ेंगी कि है या नहीं है ठीक है टैली करके देखना पड़ेगा और सॉरी माफी चाहूंग इसके लिए unit 3 well hydraulics and groundwater exploration basic concepts में क्या क्या है drawdown specific capacity etc elementary concepts related to equilibrium and non equilibrium condition for flow for water flow to a well in confined and unconfined aquifers to confined or unconfined aquifers आपको मिल दाएगा surface based ground water exploration methods और introduction to subsurface borehole logging methods और unit 4 आपकी ground water chemistry इसमें क्या-क्या है यह है वह कितना बड़ा स्लेबस है सार इतना बड़ा वीडियो स्लेबस कही क्या करें या अब है तो है physical and chemical properties of water and water quality introduction to methods of interpreting groundwater quality data using standard graphical plots sea water intrusion in coastal aquifers or unit 5 है groundwater management surface and subsurface water interaction ground level fluctuations basic concepts of water balance studies issues related to groundwater resources development and management और आकर में है rainwater harvesting and artificial recharge of ground water अब आगे दिखो किया है practicals preparation and interpretation of water level contour maps and depth to water level maps अगला है study preparation and analysis of hydrographs for differing ground water conditions फिर है water potential zones of India map study geographical representation of chemical quality data and water classification bracket में है CS and trilinear diagrams next time simple numerical problems related to determination of permeability in field and laboratory तो permeability की उपर वीडियो बना रखी है उसका formula दे रखा है और उस formula को apply करके आप numerical कर सकते हैं groundwater flow well hydraulics इसेट्रा ठीक है suggested readings में थोड़ी बहुत बुक्स हैं दोई देख लेना बढ़ते हैं 11th course की तरफ जो की है economic geology अब economic geology में क्या है और्स एंड गैंक्स यह आपको मिल जाएगा पर ओर्स गैंग मिन्रेल्स टैनर ग्रेड एंड लोट्स लोट्स हाइद ना मिले बाकी चीज़े मिल जाएगी रिसोर्स एंड डिजर्स में economic and academic definition यह आपको नहीं मिलेगा यह तो की बात करने तो mineral deposits and classical classical concepts of ore formation mineral occurrence mineral deposit and ore deposit historical concepts of ore genesis man's earliest vocation mining plutonist and neptunist concepts of ore genesis इस तो मतलब इस उनित्स आपको काफी कम बाड मिलेगा चैनल पर unit 3 है आपका mineral exploration इसमें किया है exploration and exploitation techniques exploration and exploitation techniques remote sensing geophysical and geochemical explorations geological mapping at different scales drilling फिर यह बोर होल लॉक बोर होल लॉक्स and transverse sections अब दीखा बोर होल ठीक है unit 4 देखो structure and texture of ore deposits में क्या क्या है concordant and discordant overbodies अगला है endogenous process magnetic concentration scans graces and hydrothermal deposits of exogenous exogenous processes weathering products and residual deposits oxidation and supergene enrichment यह topic कराया हुए मैंने करें supergene enrichment याद रहा है placer deposits भी आपको मिल दाएगा unit 5 देखो और grade and reserve as reserve फिर अगला है assessment of grade और उससे अगला है reserve estimation unit 6 में देखो metallic and non-metallic course इसमें पहला क्या है metal metalogenic provinces and epochs अगला है important deposits of India including atomic minerals उससे अगला है non-metallic and industrial rocks and minerals और इंडिया भारत के ठीक है और introduction to gemstones अचा प्रैक्टिकल्स देखो Megascopic identification study of microscopic properties of ore forming minerals और कहां गया हो यह रहा है ore forming minerals oxides and sulfides preparation of maps be a distribution of important ores and other economic minerals in India readings देख लो suggested reading मनला books क्या उन कौन सी है आपकी अब बाकी वीडियो में नहीं रखा है ठीक है paper 12 की बात करते हैं आता हो जीओ मॉर्फोलोजी इसका नाम है सीरे unit 1 पर आजाते हैं यह है introduction to geomorphology endogenic and exogenic processes unit 2 में क्या क्या है geoid topography hypsometry global hypsometry major hypsometry जो भी से बढ़ते होंगे ठीक है major morphological features large scale topography ocean basins plate tectonics overview large scale mountain regions with emphasis on Himalaya unit 3 में क्या है surficial processes and geomorphology weathering and associated landforms hill slopes glacial periglacial processes and inform and landforms अगला है fluvial processes and landforms aeolian processes and landforms अगला है fluvial processes and landforms ठीक है unit 4 में देखो क्या क्या है endogenic exogenic interactions rates of uplift and denudation rates of uplift and denudation tectonics and drainage development ठीक है अगला topic है sea level change और अगला topic है long term landscape development unit 5 के है overview of Indian geomorphology और extraterrestrial landforms तो इससे तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा भई चैनल पे यह कराया नहीं होगा है कभी भी इवन मेर ले भी सारी चीज़ नहीं है है in practicals में देखते हैं आप reading topographic maps concept of scale preparation of a topographic profile preparation of longitudinal profile of a river preparing hack profile calculating stream length gradient index अगला है morphometry of a drainage basin calculating different morphometric parameters preparation of अब देखो preparation of geomorphic map interpretation of geomorphic processes from the geomorphology of the area यह अलग topic इतना है ठीक है रीडिंस देख लो इतनी है books के नाम अब आजए पेपर 13 पे ठीक है engineering geologist का नाम है अब देखो geology versus engineering पहला topic role of engineering geologist in planning अगला है nntact rock and rock mass properties rock aggregates significance as a construction material or युरे पानितर्स में क्टेर्स में आजपने हो क्यांक है concept mechanism and significance of rock quality designation rqd concept and अगला है mechanism and significance of rock structure rating rock mass rating टॉनलिंग क्वालिटी इंडेक्स क्यों ठीक है और इसमें क्या है जियो लॉजिकल जियो टेक्निकल और इन्वर्मेंटल कंसिदरेशन फॉर डैंप एंड रिजरवाइट अभी और भी है तो यह डैंप और रिजरवाइट आपको चैनल पर मिल दाएगा ठीक है यॉनिटि 6 मिल दाएगी है आपको ट्रॉनल एंड लाइट इन्क ट्रॉनलिंग मेघर कंसिद्व अलं जाएगा वह ऐस फेक्टर केंडेक्टी अंग्या चैनल मिल जाएगा दूसरा है merits, demerits and remedial measures based upon geological cross sections of project sites तीसरा है computation of index properties of rocks और चौता है computation of RQD, RSR, RMR and Q ठीक है, अब आते हैं आपकी readings पर, ये है readings, books के नाम है ये ठीक है, अब आते हैं आपके unit 14 पर remote sensing and GIS, देखरो कितना बड़ा course है इसलिए ये course special है, photo geology, types and acquisition of aerial photographs, ये सब unit 1 के topic है, scale and resolution, principles of stereoscopy, relief displacement, vertical exaggeration and distortion है, यही लिखा हुआ है उसके बाद क्या है, elements of air photo interpretation, अगला है identification of sedimentary, igneous and metamorphic rocks and various aeolian, glacial, fluvial and marine land forms, तो sedimentary, igneous and metamorphic rocks आपको चैनल पर मिल जाएंगी वीडियो और aeolian, glacial, fluvial, इन तो मतलब भी चाहिए मैंने कभी कभी बताया हुआ, unit 2 देखो remote sensing and concepts in remote sensing, sensors and scanners, satellites and their characteristics, data formats, raster and vector, तो ये चीज़े आपको मिल पढ़ना होगा, उनिट 3 प्यादाते हैं, ये है unit 3, digital image processing, image errors, rectification and restoration, FCC, image enhancement, filtering, image rationing, image classification and accuracy assessment, और उसके बाद है GIS integration and case studies in Indian examples, unit 4 में किया है, सबस्वेल है GIS datum, उसके बाद है coordinate systems and projection systems, अगला है special data models and data rating, और लास्ट में है introduction to DEM analysis, और unit 5 है GPS, पहला topic, अगला है concepts of GPS, उसके बाद है integrating GPS data with GIS, और application in earth system sciences, ठीक है, अगला है practicals की बाद करें, तो aerial photo interpretation, identification of sedimentary, igneous and metamorphic rocks and various aeolian, glacial, fluvial and marine landforms, अगला है introduction to DIP and GIS softwares, digital image processing exercises, including analysis of satellite data in different hands and interpretation of various objects, on the basis of their spectral signatures, creating a FCC from raw data, ठीक है, अगला देखो, ये, raw data तक हो गया था, registration of satellite data with a topo sheet of the area, उसके बाद है, ये, enhancement the satellite image, images, enhancing the satellite images, general NDVI images and the other image ratio and the interpretation, उसके बाद है interpretation, फिर है classification of images, फिर है DEM analysis, उसके अंदर है generating slope map, aspect map and drainage network map and its applications, उसके बाद ये बुक्स के नाम है, इह देख लेना, तो एक घंटा का वीडियो आड़ी हो चुका है तक करीबन, तो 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 एक घंटा का वीडियो आड़ी हो चुका है तो इस वीडियो को हम इतना ही करेंगे, कि discipline specific elective ये बागी चीज़े हम अगली वीडियो में करेंगे ठीक है, तो लास्ट में होता है, लास्ट में होता है धन्यवाद, धन्यवाद अप सब का, कि आपने इस वीडियो को देखा, ठीक है, आपकी मदद हुई होगी, मेरी भी म ठीक है, और ये पपलो आप से दुबारा request करता है, कि सरकी वीडियो को like जरूर करें, चैनल को सकरबकराइज करें, यानि subscribe करें चैनल को, ठीक है, और comment करें, कि कैसा लगा आपको वीडियो, ठीक है, अच्छा लगा है, या बुरा लगा है, जैसा भी लगा है, वो comment करें, ठ ठीक है, share जरूर करें, दूर दूर तक अपने दोस्तों तक ही वीडियो पहुंच आए, और bell icon, घंटी जरूर बजाए, ये घंटी जरूर बजाए, ताकि आपको आने वाली वीडियो उसका पता लगता रहें, ठीक है, तो like, share, comment, और subscribe करें चैनल को, bell icon दबाएं, ठीक है, और इसका पार्ट टू जरूर आएगा, पार्ट टू, पार्ट टू के लिए बेट करें, ठीक है, मिलते हैं यह के लिए वीडियो में, धन्यवाद,